एमएस यूनिवर्सिटी के प्रतिनिधि गायत्री बहन को मैं विनती करूंगा कि आप अपना प्रतिभाव। Tanmoy Ghosh. हम्म।
धन्यवाद सर। मंच पर विराजमान सारे डेलीगेट्स, सारे प्रोफेसर, आम हमारे सामने बैठे research scholars, professors, assistant professors, सबको मैं अपना सबसे पहले तो आभार व्यक्त करना चाहता हूं। हम कुल आठ जन महाराजा सयाजीराव विश्वविद्यालय से यहाँ आए हुए थे। इस कॉन्फ्रेंस में हमने भाग लिया। मैं एक बार सबका नाम ज़रूर मैं पढ़ देना चाहूँगा। सुनीता छावलरिया, हृदयेश मौर्य, अक्षय, इंद्र, ईशान, गरिमा, सोनम और स्वयं मैं Tanumoy Kumar Ghosh. जिस तरह की ज्ञान की बातें हमें इस कॉन्फ्रेंस से पता चली है और जिस तरह के सजेशंस भी हमें यहाँ मिले हैं, सच में मैं कह रहा हूँ, मेरा तो मैंने अपने बात रखते हुए भी मैंने पहले कहा कि मेरा नेशनल लेवल पे ये मेरा पहला कॉन्फ्रेंस है। मैंने रिसर्च का जो पीएचडी में एडमिशन लिया है, मेरा एक ही साल हुआ है। मैं दिल से कह रहा हूं कि बहुत अच्छा लगा। आप सब ने जिस तरीके से भाग लिया है, और हाँ, मैं एक चीज़ ज़रूर मैं मेंशन करना चाहूँगा मैं राजेश सर के बारे में कि इतने यंग एंड डायनामिक पर्सनालिटी आप हैं। हम मैं ज़रूर ये सोचता हूँ कि हम सब आपके तरह सर अगर बन पाएँ तो बहुत कुछ कर लेंगे हमने, हमें ऐसा लगता है। महाराजा सयाजीराव ने जो स्वप्न देखा था, खासकर ज्ञान के क्षेत्र में, हम सब खुशनसीब हैं कि उस स्वप्न से जुड़े हुए हैं और आज उसी संस्थान विश्वविद्यालय का प्रतिनिधित्व करने का हमें इस नेशनल कॉन्फ्रेंस ने मौका दिया। हम सारे आयोजकों का धन्यवाद करते हैं।
हम सब यहाँ पे आज बैठे हुए हैं, हम गुजरात की बात कर रहे हैं। एक सबसे अच्छी जो बात मुझे इस कॉन्फ्रेंस की जो लगी है, खासकर उसका जो टाइटल है, जो मेन जिस पे हम बात कर रहे हैं, हम गुजरात की भी बात कर रहे हैं, हम भारत की भी बात कर रहे हैं। बहुत बार ऐसा देखा जाता है, जैसे हम जब हिस्ट्रियोग्राफी की बात करते हैं, हम देखते हैं कि यूरोसेंट्रिज्म की बात हम करते हैं, हम देखते हैं कि हर चीज जो हम आज भी अगर आप लाइब्रेरी में जाए तो 10 में से 8 बुक आपको यूरोसेंट्रिक ही मिलेंगे। ये दुर्भाग्य की बात है, लेकिन ऐसा है। हमारा ये एम होना चाहिए कि कल, आज से कल की बात नहीं, मैं आज से 10 साल बाद अगर हम एक लाइब्रेरी में जाए और वहां पे हम अगर 50 बुक देखें तो कम से कम, कम से कम 25 बुक्स हमें भारतीय राइटर्स के मिले। आप मानते हैं कि यह होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? क्योंकि अगर हम अपना इंडोसेंट्रिक अगर हम नहीं होंगे तो हम ये तो एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि रशिया या फिर कनाडा जो है वो इंडोसेंट्रिक व्यू से चीजें को लिखेंगी। अगर हम नहीं लिखेंगे तो कौन लिखेगा? ये हमारा कर्तव्य है। हम आज बाहर के देशों में जाते हैं, वेस्टर्न कंट्रीज में जाते हैं, वहां जाके उन्हीं के व्यूज से हम भारत को देखते हैं। तो कहीं ना कहीं आपको यह नहीं लगता कि लेंस जरा उल्टा घूम गया है? हमारा यह कर्तव्य है कि उस लेंस को फिर से सीधा किया जाए। जो अंग्रेज, ये अंग्रेज की ही बात नहीं कर रहा हूं, जितने भी वेस्ट से जो भी हमारे यहां पे आए, हमने सबका स्वागत किया, हमने किसी को बाहर नहीं भेजा, हमने किसी को भी बाहर नहीं भेजा, हमने सबको अपने अंदर डाइवर्सिटी के रूप में हमने उसको यूनाइट किया, हमने किसी को नहीं बांटा। बांटने का काम कॉलोनियल रूल ने किया, हमने नहीं किया। तो जब आज यूएन में या कहीं और जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में इस तरह की बात की जाती है, तो दुख इस बात का नहीं होता कि वो ये बात कर रहे हैं, दुख इस बात का होता है कि हम में से काफी लोग उस चीज पे ताली भी बजाते हैं। मेरा तो सिर्फ इतना कहना है, मैं अभी नया-नया इस चीज में हूं, जितना मेरी, जितनी मेरी एनालाइजिंग कैपेसिटी है उस हिसाब से मैं तो यही कहना चाहूंगा कि हम सबका एम इस तरह के कॉन्फ्रेंसेस से सिर्फ और सिर्फ ये होना चाहिए कि आज से 10 साल बाद जब हम एक किताब को पढ़ें, चाहे वो आप लिखें, चाहे कोई भी, कोई भी हम में से, हम जो यंग भी आए हैं, अगर वो लिखें 10 साल बाद, तो कम से कम एक एंगल कम से कम इंट्रोसेंट्रिक होना चाहिए।
यही कहते हुए मैं अपनी बात पे विराम लगाऊंगा। धन्यवाद, आप सबका धन्यवाद, नमन।